Hello everyone, this is Asad from Vision Map. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं AMU BSc honours entrance के बारे में। कैसे आप इस एंट्रेंस को क्रैक कर सकते हो, क्या आपका Syllabus है और कौन से बेस्ट Books मार्केट में अवेलेबल है इस एंट्रेंस को क्रैक करने के लिए, और आपको PDFs की भी हम बात करेंगे, आपको PDFs कहाँ से मिल जाएगी, और हम लास्ट में ये भी बात करेंगे कौन से मिस्टेक्स आपको अवॉइड करने हैं और कुछ मैं Tips भी आपको देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, amu का BSc ऑनर्स का कोर्स जो है ये छः सेमेस्टर का कोर्स होता है, यानी कि ये तीन साल का आपका कोर्स है। और इसका क्राइटेरिया की हम बात करें तो सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट यानी कि क्लास ट्वेल्थ में आपको एटलीस्ट 55% मार्क्स चाहिए होते हैं, जिसमें कि इंग्लिश और थ्री सब्जेक्ट्स यानी कि बायोलॉजी, केमिस्ट्री और मैथ्स, फिजिक्स और होम साइंस। तो ये जो है इनमें से किसी तीन सब्जेक्ट और इंग्लिश को मिला के आपका एटलीस्ट 55% मार्क्स होने चाहिए, ये कंपलसरी है ये। अब हम बात कर लेते हैं कि आपका एज लिमिट क्या है। चौबीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए as of July in the year of admission, यानी कि इस साल आप एडमिशन ले रहे हैं 2021 में, तो फर्स्ट जुलाई के अकॉर्डिंग आपका जो है 24 ईयर से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। ये आपका क्राइटेरिया एज का हो गया। अब हम बात कर लेते हैं कि पेपर आपका कैसे डिवाइडेड है। तो देखिए, आपका एंट्रेंस पेपर जो है टोटल छः सेक्शन में डिवाइडेड होगा, जिसमें से कि सेक्शन वन, सेक्शन टू और सेक्शन थ्री आपका कंपलसरी है। सेक्शन फोर, सेक्शन फाइव और सेक्शन सिक्स से आपको जो है ऑप्शन मिलेगा, किसी एक सेक्शन को आप चूज़ करोगे। तो देखिए, section one plus section two plus section three को मिला के आपके सेवेंटी फाइव मार्क्स बनते हैं और इन तीनों सेक्शन में आपको चूज़ करने को मिलेगा, तो आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स और ऐड होते हैं, तो आपका टोटल पेपर जो है हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर हो जाता है। देखिए, इंग्लिश से जनरल क्वेश्चंस आपके आते हैं, एंटोनियम, सिनोनियम्स, पैराग्राफ वगैरह, फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चंस आपके, वर्ब टेंसेस वगैरह, एक्टिव पैसिव एंड वॉइस, इस तरह के जनरल क्वेश्चंस आपके आते हैं। Syllabus बहुत ही ज़्यादा डिफाइंड नहीं है बीएससी ऑनर्स एंट्रेंस का। अगर आप इंग्लिश का पोर्शन अगर आप कवर करना चाहते हैं तो आप एसएससी के जो पेपर हैं आपके, वहाँ से अगर कहीं क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं, एसएससी के जो एंट्रेंस होते हैं उसके अगर आपको क्वेश्चन कहीं से भी मिल रहे हैं तो आप उसको ज़रूर सॉल्व कर लें, जो क्वेश्चन आपके वहाँ से मैच होते हैं इसमें। अब हम बात कर लेते हैं देखिए केमिस्ट्री की, फिजिक्स की और मैथ्स के लिए। तो इसके लिए जिन बच्चों ने क्लास इलेवन और ट्वेल्थ को अच्छे से पढ़ा होगा, उन्होंने फोकस्ड होकर ये पढ़ाई की होगी, तो उनको जो है एंट्रेंस से बहुत ही हेल्प मिलेगा, उनके लिए एंट्रेंस जो है ईजी होगा। ये क्वेश्चंस बहुत ही आपके जेईई मेंस लेवल के नहीं होते हैं। अगर आपने NCERT books plus R S Agarwal अच्छे से आपने सॉल्व किया होगा मैथ्स के लिए तो इनफ है। फिजिक्स में आपने जो है जनरल Books जो आपके आते हैं एनसीईआरटी प्लस कोई सी भी गाइड Books आपने पढ़ी होगी तो वो इनफ है। सिमिलरली केमिस्ट्री के लिए भी। अब बायोलॉजी के लिए भी जो है अगर आप एनसीईआरटी फिंगर Tips वगैरह आप बना लें तो उससे क्वेश्चंस बहुत ही रिपीट होते हैं, मैच होते हैं, तो ये हेल्पफुल होगा। तो आपको क्लास इलेवन प्लस ट्वेल्व की जो Books हैं साइंस की, उसको थोरोली आप रिवाइज कर लेना। अब हम बात कर लेते हैं कि होम साइंस की। तो अगर होम साइंस कोई बच्चे अगर चूज़ कर रहे हैं इन तीनों सेक्शन में से, तो उनको जो है गाइड से जो है बहुत हेल्प मिल जाएगी। तो अब हम बात कर लेते हैं कौन से Books आपको परचेज़ करनी चाहिए, कहाँ से आपको जो है बाकी सेक्शन जो आपको रिमेनिंग है वो कवर हो जाएगा। तो देखिए, आपकी दो गाइड Books खास करके आती है, एक अरिहंत की आती है AMU BSc honours की और एक आपकी बीएससी की जो है कंसेप्टम की आती है बीएससी ऑनर्स के लिए बुक। दोनों में से कोई से भी परचेज कर सकते हो आप।
आप अगर अरिहंत की बुक परचेस करते हैं तो इसमें लास्ट फाइव ईयर्स के आपको जो है पेपर्स भी आपको इसमें मिल जाएंगे। अगर आप बुक परचेज नहीं कर पा रहे हैं तो आपको लास्ट फाइव ईयर्स के एंट्रेंस पेपर जो है हमारे Telegram चैनल पे आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप जो है हेल्प ले सकते हैं। तो ये आपका जो है Syllabus था और कौन सी इंपॉर्टेंट Books आपको परचेज़ करने वो मैंने बता दी। जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, मैं फिर से रिपीट कर दूं कि आपको क्लास 11 प्लस 12 के Books थोरोली आपको पढ़ने हैं। प्लस आपको जो लास्ट टेन इयर्स के पेपर्स कहीं से भी अगर मिल रहे हैं, वैसे तो मैं पाँच से छः साल के मुझे पेपर अगर मिलते हैं तो मैं Telegram पे प्रोवाइड कर ही दूंगा, तो आप इन पेपर्स को सॉल्व ज़रूर कर लेना। क्वेश्चंस रिपीट होंगे, आपको पैटर्न समझ आएगा किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यह था ब्रीफ में कि कैसे आप जो है amu के B S C honours entrance को Crack कर सकते हो। टाइम अभी भी आपके पास बहुत टाइम है, आप इस टाइम में जो है अच्छे से यूटिलाइज करते हो तो आप एंट्रेंस को Crack कर लोगे। आई होप कि आप अच्छे परफॉर्म करो एग्जाम में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।